Hello everyone, I am Chhavi from Daksh academy Ladwa. Haryana police की जो सीरीज़ स्टार्ट कर रखी थी REASONING की, आज उसी को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, ये हमारा क्वेश्चन है, ए से ई तक पांच मकान एक पंक्ति में बने हैं। ठीक है, देखिए पंक्ति है तो हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली, क्योंकि हमने बताया है कि एक लाइन में वो पांच मकान हैं, ए बी सी डी और ई। ठीक है, अब किस तरीके से है वो, ए बी के दाईं ओर। देखिए जब भी हम पंक्ति में बात करते हैं तो कोई भी एक नंबर लेते हैं, जैसे हमने यहाँ पे बी लिया तो इधर के साइड पे हमेशा ही उसका क्या होगा, राइट साइड होगा, राइट यानी कि दायां साइड होगा, और इधर के साइड पे हमेशा ही उसका लेफ्ट होगा यानी कि बाईं साइड होगा। तो उन्होंने क्या कहा, ए बी के दाईं ओर है। अब बी यहाँ पे हमने सुटेबल किया तो ए कहाँ पे जाएगा, इसके दाईं ओर यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद कहा है ई सी के बाईं ओर है, ई जो है सी के बाईं ओर है तथा ए के दाईं ओर है। कौन है, ई। ई जो है सी के बाईं ओर है, ये इसका बायां बन गया, ठीक है, और ए के दाईं ओर है, बन गए दोनों नंबर्स। ठीक है, उसके बाद क्या कहा है, साथ ही बी डी के दाईं ओर है, बी जो है डी के दाईं ओर, क्योंकि इधर जो है उसका दायां साइड आएगा। तो ये हमारी एक पूरी सीरीज बन गई है पांचों मकान की, D B A E C. तब हमने क्या बताना है कि तब बीच में कौन सा मकान आएगा, तो मिडिल पोजीशन देखनी है। मिडिल पोजीशन पे हमें ए नज़र आ रहा है कि दो मकान इधर हो गए, दो मकान इधर हो गए और बीच में कौन है, ए है। तो इसमें हमारा आंसर कौन सा आ जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो बस हमें इसमें ये ध्यान रखना है कि लेफ़्ट और राइट किधर लेना है। ठीक है, जब भी हमारा फेस ऐसे हो या नंबर ऐसे लिखे हों तो हमेशा ही राइट साइड आपने इधर लेनी है, ठीक है, और हमेशा ही लेफ़्ट साइड इधर लेनी है, यानी दायां और बायां। बस इतना ध्यान रखेंगे तो आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही जाएगा, बिल्कुल उसमें मिस्टेक नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ए में बी दोनों सी के बच्चे हैं, ए और बी दोनों ही कौन है, सी के बच्चे हैं, यानी कि जो ए और बी है वो सेम जनरेशन के हो गए और सी जो है इनसे अपर जनरेशन हो गया, तो इसी वजह से मैंने सी को थोड़ा सा इनसे ऊपर जनरेशन में शो किया है। ठीक है, उसके बाद क्या कहा है, सी ए की माँ है, जो सी है वो कौन है, माँ है ए की, ठीक है ना। उसके बाद कहा है ए सी का बेटा है, ए जो है बेटा है, बेटे के लिए हम इसको डिनोट कर रहे हैं प्लस से। प्लस साइन क्या बताता है हमें, प्लस साइन ये डिनोट करता है कि वो एक मेल कैरेक्टर है। ठीक है, ए जो है सी का बेटा है, परंतु बी सी की बेटी नहीं है। अब ये बेटी नहीं है तो बेटा ही होगा ऑब्वियसली, ठीक है ना, बेटी नहीं है तो बी भी इसका बेटा ही होगा, ठीक है।
तो ए व बी परस्पर किस प्रकार संबंधित हैं? तो ए और बी का संबंध बताना है। जब सी दोनों की माँ है, जब सी ए और बी दोनों की माँ है तो ए और बी एक दूसरे के क्या लगे, दोनों ही मेल करेक्टर हैं, तो ए क्या है, बी का भाई है। तो ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ए बी का भाई है, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन आता है हमारा, देखिए रिपीटेड सीरीज से है। इसमें हमने क्या करना है, छोटी सी ट्रिक है, आप इसमें सारे नंबर्स को काउंट करो, जितने भी यहाँ पे अल्फ़ाबेट दिए हैं उनको काउंट करो। जैसे इस क्वेश्चन में सिक्सटीन अल्फ़ाबेट हैं, सिक्सटीन का मतलब है हम उन्हें फोर फोर के पेयर्स में तोड़ लेंगे। अब फोर फोर के पेयर देखिए वन टू थ्री फोर, यानी कि फोर का पेयर मैंने एक ये कर दिया, उसके बाद फोर का पेयर ये हो गया, उसके बाद ये हो गया। अब देखिए ये कंप्लीट पेयर है पी आर क्यू एस। क्या हम इस टाइप का ये पेयर बना सकते हैं? अगर मैं यहाँ पे आर फिल करूँ, P R Q S, P R Q S और पी आर क्यू एस, क्या हमने क्या क्या नंबर लगाए, आर आर क्यू एस। क्या ऐसा कोई ऑप्शन यहाँ पे प्रेजेंट है, R R Q S? Yes, B option यहाँ पे बिल्कुल प्रेजेंट है, यानी कि हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इतना क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए ये जो है अल्फ़ाबेट की सीरीज़ है। अल्फ़ाबेट की सीरीज़ में हमने नेक्स्ट टर्म बतानी है क्या आएगी। तब नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए हम अल्फ़ाबेट में देखेंगे कि Y जो है ट्वेंटी फिफ्थ पोजीशन पे आता है और V जो है ट्वेंटी टू, ऐसे ही सभी की पोजीशन मैं ऑलरेडी इस पर लिख चुकी हूँ, ठीक है। अब हमने क्या देखना है, जब Y से हम V पर जा रहे हैं तो इनके बीच में माइनस थ्री का गैप है, यानी कि 25 में से मैं माइनस थ्री कर रही हूँ तो क्या बन रहा है, 22 बन रहा है। उसके बाद फिर से माइनस थ्री और फिर से माइनस थ्री एंड then फिर माइनस थ्री, यानी कि पूरी सीरीज़ में क्या हो रहा है, माइनस थ्री का गैप चल रहा है। तो उसके बाद मैं नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए खुद से यहाँ पर माइनस थ्री करूँगी, यानी कि थर्टीन में से माइनस थ्री टेंथ पोजीशन आ जाएगी। और अल्फ़ाबेट में टेंथ पोजीशन किसकी होती है, वो जे की होती है, और ऑप्शन यहाँ पर ए प्रेजेंट है जे, तो यहाँ पर आंसर हमारा क्या आ जाएगा, जे, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, प्लस का अर्थ है मल्टीप्लाई। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन में आपने एक छोटा सा इस तरीके से बना लेना है कि प्लस का अर्थ क्या है, मल्टीप्लाई, ठीक है। माइनस का अर्थ क्या है, प्लस, और मल्टीप्लाई का अर्थ है डिवाइड, और डिवाइड का अर्थ क्या है, माइनस। तो जो इधर वाले साइन आए वो साइन हमने इस वाली जो ये दे रखी है स्टेटमेंट इसमें कन्वर्ट कर देना है, चेंज कर देना है, ठीक है। देखिए जैसे दस प्लस की जगह हमने क्या यूज़ करना है, मल्टीप्लाई, और मल्टीप्लाई की जगह हमने क्या यूज़ करना है, डिवाइड, और डिवाइड की जगह माइनस, और माइनस की जगह प्लस। तो हमारी स्टेटमेंट ये बन गई। और हमेशा ही याद रखें जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए आपने क्या रूल लगाना है, बोर्ड मास रूल लगाना है, यानी कि ब्रैकेट उसके बाद ऑफ यानी कि उनको रिमूव करना, डिवाइड, मल्टीप्लाई, प्लस और माइनस। आपने हमेशा ही इस सीरीज़ में क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब देखिए इस क्वेश्चन में कहीं ब्रैकेट तो है नहीं, तो हम खाली डमास यूज़ कर लेंगे, ठीक है। यानी कि सबसे पहले हम यहाँ पे डिवाइड को सॉल्व करेंगे। डिवाइड यहाँ पर है, हम इसको सॉल्व करने के लिए ऐसे इस पोजीशन में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ पर टेन से टेन डिवाइड हो गया है, फाइव माइनस टू, देखिए five minus two plus five, ये इक्वेशन बन गई। उसके बाद हमने क्या करना है, एडिशन करना है। एडिशन किस किस का होगा, इनका होगा। Five plus five ten minus two, तो आंसर क्या आ गया, एट। एट यहाँ पे प्रेजेंट है, बिल्कुल प्रेजेंट है। डी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन हो गया। तो इस तरीके से हमने इसमें एक रूल यूज़ करना है डमास, लेकिन कब, जब उसमें ऊपर नोटिफिकेशन देते हैं ना, ऊपर लिखा हुआ आता है, हमने उसका नोट ध्यान से पढ़ना है। और उसके बाद ही कई बार क्या होता है कि वहाँ पर कह देते हैं कि डमास या बोर्डमास रूल को फॉलो नहीं करना है, तो पहले हमने ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ना है, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करना है, इतना ध्यान रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या आता है, डायरेक्शन से है। इसमें क्या करना है, विशाल दो किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, तो ध्यान रखें हमेशा विशाल दो किलोमीटर दक्षिण दिशा की ओर चलता है। अब ध्यान रखिए डायरेक्शन हमेशा कैसे लेनी है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण। हमेशा ही डायरेक्शन जब भी आए तो पेपर और पेंसिल पे डायरेक्शन हमेशा ही ऐसे लेनी है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन सॉल्व करें, विशाल दो किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, तो दक्षिण दिशा कहाँ पर है, नीचे की साइड, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण। तो यहाँ से वो चलना स्टार्ट किया उसने, कितना, दो किलोमीटर। उसके बाद कहा है बाएं मुड़कर। अब यहाँ पर उसके पोजीशन क्या है, नीचे की साइड पर है, तो हम ऐसे खड़े होंगे, ठीक है ना, ठीक है। उसके बाद वो कहाँ मुड़ा, बाएं मुड़ा, उसका बायां पोजीशन क्या आएगा, यहाँ पर आएगा। तीन किलोमीटर चला वो बायां चलकर, उसके बाद कहा फिर बाएं मुड़कर, फिर यहाँ पर उसका बायां नीचे की साइड बैठेगा। कितना चला है, पाँच किलोमीटर चला है। तथा फिर बाएं मुड़कर यहाँ पर फिर उसका क्या बोला है, बाएं, फिर बाएं मुड़कर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है हमारा, देखिए डायरेक्शन से है, इसमें क्या है, विशाल दो किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलता है, तो यानी कि डायरेक्शन हमने कैसे लेनी है हमेशा, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, पूरब पश्चिम उत्तर और दक्षिण, हमेशा ही हमने डायरेक्शन इसी टाइप से लेनी है, ठीक है। क्वेश्चन सॉल्व करें, विशाल दो किलोमीटर दक्षिण दिशा में यानी कि नीचे की साइड चलता है दो किलोमीटर, उसके बाद दाएं मुड़कर, अब देखिए दायां हम किधर लेंगे, क्योंकि वो है नीचे के साइड, उसका फेस हो गया किधर, इधर के साइड, तो दायां हाथ किधर रहेगा उसका, इधर के साइड आएगा ना, तो हम किधर लेंगे, दायां हाथ इधर लेंगे। सिर्फ अपने आप को इमेजिन करना है यहाँ पे, क्योंकि हमने फेस इधर कर लिया है तो हमारा दायां हाथ इधर है, यानी कि दायां हाथ हमने इधर ले लिया। कितने किलोमीटर था, तीन किलोमीटर था। फिर बाएं मुड़कर, अब यहाँ पर है तो बायां उसका आएगा इधर, कितना चलता है, पाँच किलोमीटर चलता है। फिर बाएं मुड़कर, अब देखिए फेस फिर से इधर है तो बायां इधर है हमारा, तो इधर की साइड वो चलेगा बायां, ठीक है। कितना चलता है, दो किलोमीटर चलता है, ये रहा। तब वह मूल बिंदु से किस दिशा में पहुंच गया, तो वो यहाँ पर बताना है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। तो यहाँ से वो किस दिशा में है, अब ईस्ट दिशा की ओर जा रहा है वो, क्योंकि इधर के साइड की ही जा रहा है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ईस्ट यानी कि पूर्व दिशा। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पूर्व दिशा, ठीक है। इस तरीके से आपने यहाँ पे ड्रॉ कर लेनी है फिर से वो, क्योंकि हमने डायरेक्शन निकालनी थी, तो ईस्ट हमेशा इधर, मैंने अभी बताया था कि हमने डायरेक्शन ऐसे ही लेनी है, तो इधर की साइड जैसे ही वो जा रहा था तो वो पूर्व दिशा आ रही है, तो आपका आंसर पूर्व दिशा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सीरीज से है, नंबर सीरीज। इस सीरीज में हमने यहाँ पर नंबर फाइंड आउट करना है, ठीक है। कैसे करेंगे देखिए, देखिए डबल डिजिट एक साथ रिपीट हो रही है, ठीक है ना, मल्टीप्लाई तो है नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, और डिक्रीजिंग बहुत ही ज़्यादा वाला डिक्रीजिंग है, यानी कि एकदम से जंप हो रहा है, ठीक है। सीरीज़ में हमारी जंप हो रहा है तो यहाँ पर हम डिवाइड लगाएंगे। अगर हम डिवाइड बाय वन करें, सेवन ट्वेंटी को डिवाइडेड बाय वन करें तो हमें क्या मिलेगा, सेवन ट्वेंटी ही मिलेगा, ठीक है ना। उसके बाद हमने क्या किया, डिवाइडेड बाय टू, यानी कि सेवन ट्वेंटी को डिवाइडेड बाय टू किया तो हमें मिलता है थ्री सिक्सटी। तो सेम प्रोसेस यानी कि हमारी चल पड़ी है, डिवाइडेड बाय थ्री करेंगे, उसके बाद डिवाइडेड बाय फोर करेंगे, उसके बाद डिवाइडेड बाय फाइव, फाइव के टेबल में सिक्स टाइम आता है थर्टी, तो यानी कि नेक्स्ट स्टेप हमें क्या पता चला कि डिवाइडेड बाय सिक्स करने से हमें नेक्स्ट टर्म मिल जाएगा। तो डिवाइडेड बाय सिक्स करेंगे तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, वन। क्या ये ऑप्शन में प्रेजेंट है? बिल्कुल प्रेजेंट है, यानी कि ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इतना क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ग्लेज G L A Z E शब्द से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं और पूछा है इस शब्द से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। सबसे पहले तो देखिए इसमें डी है और यहाँ पर कभी कहीं पर भी डी प्रेजेंट है ही नहीं, तो ये ऑप्शन आपका रॉन्ग हो गया। अब यहाँ पर देखिए वाई, वाई प्रेजेंट है बट यहाँ पर वाई कहीं प्रेजेंट नहीं है, तो ये ऑप्शन भी रॉन्ग हो गया। Z E A L, Z भी है, ए भी है, ई भी है और एल भी है, यानी कि सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट है। इतना क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रमानुसार लगाइए, यानी असेंडिंग ऑर्डर में हमने लगाना है, आरोही क्रम में लगाना है। तो हमने चार ऑप्शन देखने हैं, महा, महासागर, सागर, तालाब और नदी। यानी कि सबसे पहले क्या बनता है, सबसे पहले कौन आता है, तालाब। तो फर्स्ट पोजीशन पे तो यही आ गया। उसके बाद कौन, नदी, फिर सागर और फिर महासागर। तो ये चार ऑप्शन बन गए हैं और चार ऑप्शन में कौन कैसे सीरीज़ में लगेगा, यानी कि थ्री फोर, यानी कि जो तालाब था थर्ड वाला पहले आ जाएगा, फिर फोर्थ वाला आ जाएगा और उसके बाद कौन आएगा, टू वाला और वन, थ्री फोर टू वन। तो यानी कि सेकंड ऑप्शन हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, थ्री फोर टू वन। उसके बाद टेंथ क्वेश्चन देखिए क्या आता है, सभी तस्वीरें चित्रकला हैं। उन्होंने कहा सभी तस्वीरें चित्रकला है। इस क्वेश्चन को हम डायग्राम के थ्रू सॉल्व करेंगे। डायग्राम क्या बनाएंगे, हमने एक डायग्राम बनाया ये, उसमें क्या लिखा, सभी तस्वीरें, यानी कि तस्वीरें क्या हैं, अंदर आ गई हैं, चित्रकला है, बाहर कौन आ जाएंगी, चित्रकला। उन्होंने कहा सभी तस्वीरें चित्रकला हैं और कोई चित्रकला सस्ती नहीं है। तो चित्रकला कोई सस्ती सस्ती नहीं है, ठीक है। तो ये उन्होंने स्टेटमेंट दी है। उसके बाद कंक्लूजन, निष्कर्ष क्या दिया, कोई तस्वीर सस्ती नहीं है। अब जब भी, जब सारी की सारी तस्वीरें चित्रकला हैं और चित्रकला कोई भी सस्ती नहीं है तो ऑब्वियसली सस्ती तस्वीरें भी नहीं होंगी। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है हमारा। दूसरी का दूसरा क्या कंक्लूजन दिया, सभी चित्रकलाएं तस्वीरें भी हैं, बट ऐसा स्टेटमेंट में कहीं पर भी नहीं दिया। तो स्टेटमेंट में जो हमें दिया है हम उसी को करेक्ट मानेंगे, लेकिन स्टेटमेंट में ऐसा तो कहा ही नहीं कि चित्रकला तस्वीरें हैं, तो हमारे जो ये सेकंड ऑप्शन है यहाँ पर गलत हो गया। तो जो चार ऑप्शन है इनमें से आंसर कौन सा हमारा करेक्ट होगा, केवल एक निहित है, केवल दो निहित है, इसका मतलब केवल एक करेक्ट है, केवल दो करेक्ट है। तो हमारे अकॉर्डिंग क्या आया, कोई तस्वीरें सस्ती नहीं है, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ केवल एक निहित है, एक ही करेक्ट है, क्योंकि दूसरे में क्या है, सभी चित्रकलाएं तस्वीरें भी हैं और ऐसा स्टेटमेंट में कहीं भी नहीं है। तो हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमारा आंसर क्या बनता है, केवल एक निष्कर्ष सही है, ठीक है। इतना क्लियर है। तो ये हमारे क्वेश्चंस थे जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। I hope आपको क्लास बहुत पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आपको सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you friends.